हेलो, हाय, आदाब, नमस्कार सम्मानित साथियों, welcome to YouTube channel TET point. आज हम बातचीत करने जा रहे हैं FLN-3 UP बुनियादी संख्यात्मक मॉड्यूल 9 की प्रश्नोत्तरी करने जा रहे हैं, जिसमें आपको 40 प्रश्नों के उत्तर आपको मिलेंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपको सर्वप्रथम प्राप्त हो सके, और शेयर भी करें। शेयर करने से ज्ञान घटता नहीं, ज्ञान बढ़ता है। साथ ही यदि आप हमारे YouTube Channel के व्हाट्सएप ग्रुप और टेलीग्राम ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर के लिंक के माध्यम से जुड़ सकते हैं। तो चलते हैं आज की वीडियो के शीर्षक की तरफ। मॉड्यूल 9 का प्रथम प्रश्न, पूर्वशालेय शिक्षकों को निम्नलिखित में से किससे बचना चाहिए? तो इसका आंसर है बच्चों को संख्याओं की समझ से पहले संख्या, संख्याएं लिखने को कहना। इसको सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। सेकंड है आपका, प्रारंभिक अवस्था में गणित सीखने के दौरान एक बच्चे से यह अपेक्षा नहीं की जाती है कि, और इसका फोर्थ ऑप्शन है गणितीय तकनीकों के लिए आवश्यक परंपराओं को जानें। इसको सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। छात्र विभिन्न त्रिभुजों के गुणों का नाम बता सकते हैं लेकिन अभी उनके बीच संबंध नहीं देख पा रहे हैं, तो वे वैन व्हील ज्यामितीय। तो इसका सेकंड ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे बढ़ जाएंगे। समस्याओं को सीखने से पहले एक बच्चे को वस्तुओं को क्रमबद्ध करने में सक्षम होना चाहिए, क्योंकि इसके फर्स्ट ऑप्शन को आप सेलेक्ट करेंगे, संख्याओं को क्रम में रखने या क्रम में रखने से संबंधित, इसको सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। संग्रह की कार्डिनैलिटी को तुरंत समझने की क्षमता आमतौर पर बिना गिनती के 4 या 5 से अधिक नहीं होनी चाहिए, अधिक नहीं को कहा जाता है सुबिनिटाइजेशन, और आप इसको सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। ब्लैंक संख्याओं का उपयोग किसी वस्तु की स्थिति का वर्णन करने के लिए किया जाता है जब उन्हें एक विशिष्ट क्रम में व्यवस्थित किया जाता है, तो आप फर्स्ट को क्रमवाचक को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। और के पास 12 गुलाब हैं, शिफा के पास 15 गुलाब हैं, किसके पास ज़्यादा हैं और कितने से? उपरोक्त शब्द समस्या किस घटाव संदर्भ का प्रयोग किया जाएगा? तो इसमें सेकंड तुलना को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे।
सीखने और समझाने में उपयुक्त क्रम क्या होना चाहिए? तो इसमें आप सेकंड को आप सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। शिक्षण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उपागम नहीं होना चाहिए? तो आप शिक्षक द्वारा मापक माप की मानक इकाइयों और उनके रूपांतरणों को सीधे पेश करना चाहिए को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। एक संग एक संगता की समझ के निर्माण के लिए बच्चों को ब्लैंक का समझ की आवश्यकता नहीं है। इसमें थर्ड संख्या निर्देशन करने की प्रणाली को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। वस्तुओं के समूह के आकार को मापने और संप्रेषित करने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? फर्स्ट कार्डिनल संख्या को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। वस्तुओं के मिलान या जोड़ी बनाने की गतिविधियां किस पूर्व संख्या कौशल के विकास में मदद करेंगे? फोर्थ प्रत्येक से अलग पत्राचार को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्न में से कौन सा संख्याओं का प्रकार और उपयोगिता नहीं है? तो इसमें थर्ड सौंदर्य संख्या को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। इन चीज़ों में कुछ विशेषताएं समान हैं, उन्हें एक साथ रखने से ब्लैंक की क्षमता में वृद्धि होती है। तो आप फर्स्ट को वर्गीकरण को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्न में से एक गणितीय प्रक्रिया नहीं है, तो इसमें आप रटकर याद रखना को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। शून्य की अवधारणा को निम्नलिखित में से किस संक्रिया के माध्यम से सर्वोत्तम रूप से प्रस्तुत किया जाता है? तो इसमें आप फोर्थ घटाव को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। अंक क्या होते हैं? सेकंड संख्याओं के लिए प्रतीक को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा गुणन सीखने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है? इसमें फोर्थ गुणन को कितनी बार जोड़ने के रूप में समझना सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। समस्याओं को पढ़ने का सही क्रम क्या है? इसमें फर्स्ट को आप सेलेक्ट करेंगे, इसका है फर्स्ट, फोर्थ, थर्ड और सेकंड वाले को आप सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। कितनी बार चार जोड़ने से सोलह प्राप्त होगा? तो इसमें सेकंड चार बार को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। इस तरह से हम सबमिट टू कंटिन्यू पेज पर आ चुके हैं। टोटल क्वेश्चन किए हमने ट्वेंटी और क्वेश्चन आंसर किए हमने ट्वेंटी और स्किप्ट जीरो। तो हम देखते हैं कि हमारा टोटल स्कोर क्या आता है। सबमिट ऑप्शन को क्लिक करेंगे और हमारा your score is twenty by twenty. अब चलते हैं नेक्स्ट पार्ट सेकंड का फर्स्ट प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन डेटा प्रबंधन का एक घटक नहीं है? तो इसका सही ऑप्शन है डेटा का निर्माण। सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन गणित अधिगम के आकलन का आयाम नहीं है? इसमें आप प्रक्रियात्मक ज्ञान को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन एक बच्चे को प्रारंभिक वर्षों में संख्यात्मकता में दक्ष बनाने का उद्देश्य नहीं है? तो इसमें आप सेकंड, यह उन्हें तेजी से गणना करने में मदद करता है को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। यदि आपको वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। गणना की प्रक्रिया के दौरान विद्यार्थी क्या नहीं कर रहा होता है? तो इसका सही ऑप्शन है फर्स्ट, नंबर के नाम लिखता है, सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा बुनियादी संख्यात्मकता का घटक नहीं है? तो इसमें आप सेकंड, संख्या के नाम याद रखना को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन संख्या की समझ विकसित करने के लिए एक महत्वपूर्ण कौशल नहीं है? तो इसमें आप थर्ड, संख्या नामों का बोलना सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा पूर्व संख्या कौशल नहीं है? इसमें आप सेकंड, अंक जानना को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। वह प्रक्रिया जिसके द्वारा व्यक्तियों के बीच गणितीय प्रतीकों, संकेतों, आरेखों, आलेखों के माध्यम से सूचनाओं का आदान प्रदान किया जाता है। इसमें आप फोर्थ, गणितीय संचार को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा गुणन सीखने का सबसे महत्वपूर्ण पहलू है? तो इसमें आप फर्स्ट, गुणन को गुणन को कितनी बार जोड़ने के रूप में समझना को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्न में से कौन सा युग्म एक दूसरे के पूरक नहीं है? तो इसमें आप सेकंड, घटाव और गुणा को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। टाइजिंग क्या है? तो इसमें आप वस्तुओं की संख्या को केवल उन्हें देखकर और वास्तव में प्रत्येक वस्तुओं को गिनने के बिना पहचानने की क्षमता को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। कब कहा जाता है कि एक बच्चे ने आकार और स्थान की समझ हासिल नहीं की है? तो इसमें आप फर्स्ट, जब बच्चा बिना समझे घन, घनाभ, गोला आदि आकृतियों के नाम रखता है को सेलेक्ट करेंगे आ, और एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा आकलन का उपयुक्त तरीका नहीं है? तो इसमें आप थर्ड, याद रखने पर आधारित एक परीक्षा को सेलेक्ट करेंगे और एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। वैन व्हील के ज्यामितीय विचारों के स्तर के अनुसार दूसरा स्तर, तो इसमें आप अमूर्तिकरण को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से किसमें एक संग एक संगता शामिल नहीं है? तो इसमें आप सेकंड समूहन को आप सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। संख्याओं को सीखने से पहले एक बच्चे को वस्तुओं के क्रमबद्ध करने में सक्षम होना चाहिए, क्योंकि इसमें फर्स्ट संख्याओं को क्रम में रखने या क्रम में रखने से संबंधित को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो इसमें आप सभी आयत वर्ग होते हैं को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से किस में दिए गए नियम के अनुसार वस्तुओं के संग्रह का क्रम शामिल नहीं है? तो इसमें आप थर्ड वर्गीकरण को सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। वस्तुओं को वर्गीकृत करने के लिए आवश्यक आवश्यकता, तो इसमें आप फोर्थ वस्तुओं को उनकी विशेषताओं से पहचाने की सेलेक्ट करेंगे और एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। निम्नलिखित में से कौन सा परिदृश्य जोड़ और घटाव से संबंधित सब समस्याओं में शामिल नहीं है? तो इसमें आप फोर्थ समूह की तुलना सेलेक्ट करेंगे, एरो के निशान से आगे आ जाएंगे। इस तरह से यदि आपको वीडियो हमारी पसंद आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। अब हम आ चुके हैं सबमिट टू कंटिन्यू पेज पर और टोटल क्वेश्चन ट्वेंटी, आंसर क्वेश्चन ट्वेंटी और स्क्रिप्ट ज़ीरो। अब हम सबमिट ऑप्शन को क्लिक करके देखते हैं हमारा स्कोर क्या आता है। तो हम हमारा your score is twenty by twenty. यदि आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक करें, सब्सक्राइब अवश्य करें। TET point by Mohammad Yusuf Ali. धन्यवाद।